हेलो दोस्तों, मेरा नाम प्रदीप कुमार और आप देख रहे हैं A B C four you YouTube channel. दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे oil painting के बारे में। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, इसी तरह का इफेक्ट बनाना बताऊंगा और आप किसी भी पिक्चर में इस इफेक्ट को लगा सकते हैं। तो दोस्तों चलिए अब अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट और करना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं या फिर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो रेड कलर वाले सब्सक्राइब बटन पे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ में बेल घंटी दिखेगा उस पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको हमारे हर एक नए वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए अब अपने टॉपिक की ओर बढ़ते हैं। तो मैंने एक इमेज एग्जाम्पल के लिए ओपन कर लिया है Photoshop में। अगर इस इमेज आपको चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, वहां से आप जाके डाउनलोड करके प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ से इमेज मेनू में जाएंगे, एडजस्टमेंट, उसके बाद यहाँ से शैडो हाईलाइट पे क्लिक करके और थोड़ा बहुत शैडो हम दे देंगे, जैसा कि आप देख सकते हैं। अब आप यहाँ से ये जो इमेज है इसको आप कंट्रोल जे करेंगे, डबल कॉपी बनाना है कंट्रोल जे, जैसा कि आप देख सकते हैं। और सबसे ऊपर वाला जो लेयर है इसको सेलेक्ट करना है, फिर फिल्टर मेनू में, उसके बाद अदर, उसके बाद यहाँ से हाई पास। हाई पास में जाने के बाद यहाँ से टू पिक्सल लेना है रेडियस में। आप यहाँ से अमाउंट जैसे जैसे बढ़ाएंगे तो ये देखिए हमें ज़रूरत है टू पिक्सल, तो हम टू टाइप कर लिए, उसके बाद ओके कर लेंगे। अब ये दोनों इमेज, जैसे कि ये दो लेयर हैं, तो ये जो ऊपर वाला लेयर है इसको सेलेक्ट करके और यहाँ से ओवरले कर लेंगे। फिर आप ये दोनों लेयर को, जैसे कि शिफ्ट के साथ, इसमें बहुत सारे फ्रेंड का दिक्कत होता है, कीबोर्ड में आप शिफ्ट क्लिक करेंगे और यहाँ से लेयर सेलेक्ट बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। फिर आप कंट्रोल ई करके मर्ज कर लीजिए, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये मर्ज होने के बाद आप यहाँ से जाएंगे फिल्टर मेनू और यहाँ से आप शार्पन में जाएंगे और अनशार्पन, जैसे कि अनशार्प मास्क, इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ से आप देखना चाहते हैं तो थोड़ा जूम कम कर लीजिएगा तो यहाँ से दिखेगा पूरा इमेज। और यहाँ से जो इसका अमाउंट है आप लगभग डेढ़ सौ के आसपास में रख लीजिए, जैसा आपका पिक्चर का रेजुलेशन है उसी के अनुसार इसको रखना होता है। तो ये हो गया। और यहाँ से टू रेडियस सही है, आप यहाँ से घटाना बढ़ाना चाहते हैं तो आप देख सकते हैं इसके अनुसार ये रहेगा। तो हम टू पॉइंट फाइव रखते हैं, आप अपने पिक्चर के अनुसार रखिएगा। उसके बाद ओके कर लेंगे तो ये शार्पन इफेक्ट आ गया। अब हम बात करते हैं कि इसमें ऑयल इफेक्ट कैसे दे सकते हैं। तो ऐसे भी देखिए Photoshop cs6 में यहाँ से ऑयल पेंट है तो इसको मैं यूज नहीं करूँगा। यहाँ से स्टलाइज में हम जाएंगे, उसके बाद डिफ्यूज में जाएंगे। डिफ्यूज में जाने के बाद आपके Photoshop में डिफ़ॉल्ट में ये नॉर्मल रहता है, तो आपको यहाँ से एनिसोट्रॉपिक पे क्लिक कर लेना है, उसके बाद ओके कर लेना है।
ओके करने के बाद ये फ़िल्टर अप्लाई हो जाएगा। अब आप इसको फाइव टाइम, जैसे कि आप अपने पिक्चर के रेजुलेशन के अनुसार इसमें जितने टाइम आप फ़िल्टर लगाएंगे वो काम करेगा, जितने अच्छा इफ़ेक्ट देगा। अगर आपका जो इमेज का रेजुलेशन है कम है, अगर आप इस फ़िल्टर को ज़्यादा बार यूज कर लेंगे तो आपका इमेज बिगड़ सकता है। तो आप अपने पिक्चर के रेजुलेशन के हिसाब से इसमें फ़िल्टर लगाएंगे। तो जो भी हम फ़िल्टर में काम करते हैं तो उसका एक शॉर्टकट की बन जाता है। जैसे कि यहाँ से फ़िल्टर में जाएंगे और यहाँ से देखिए डिफ्यूज का, इसमें से जो भी फ़िल्टर आप यूज करेंगे तो उसका शॉर्टकट की बनता है, वो होता है कंट्रोल एफ। तो आप फाइव टाइम एक पिक्चर पे लगा सकते हैं। जैसे कि मैं जो पिक्चर पे बता रहा हूँ वो आप थ्री टाइम लगाएंगे, कंट्रोल एफ करेंगे, कंट्रोल एफ करेंगे थ्री टाइम। तो मैं इसमें अप्लाई कर लेता हूँ। थ्री टाइम करने के बाद आप जाएंगे यहाँ से इमेज मेनू में, फिर आपको जाना है इमेज रोटेशन, उसके बाद 90 डिग्री पे रोटेट कर लेना है क्लॉकवाइज। फिर आप यहाँ से थ्री टाइम्स फ़िल्टर अप्लाई करना है। फिर थ्री टाइम करने के बाद आपको फिर इससे जाना है इमेज मेनू, उसके बाद यहाँ से इमेज रोटेशन और यहाँ से फिर क्लॉकवाइज 90 डिग्री पे रोटेट कर लेना है। फिर आपको थ्री टाइम यहाँ से फ़िल्टर अप्लाई करना है। फिर आप यहाँ से इमेज मेनू में जाएंगे, इमेज रोटेशन और फिर यहाँ से 90 डिग्री पे रोटेट करके और फिर थ्री टाइम अप्लाई करना है इस फिल्टर को। तो मैंने सभी एंगल पे थ्री टाइम डिफ्यूज फिल्टर को अप्लाई किया है, तो आप भी कर लीजिएगा। उसके बाद आप जाएंगे यहाँ से फिल्टर मेनू, उसके बाद नॉइस का फिल्टर दिखेगा, इसमें आपको आना है और यहाँ से रिड्यूस नॉइस, जैसा कि आप देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ से जो पिक्चर है आप ऐसे करके देख सकते हैं ड्रैग करके, और ये सब आप जीरो जीरो कर लीजिएगा। और यहाँ से स्ट्रेंथ है तो इसको थोड़ा बहुत हाई कर लीजिएगा, जैसे कि अपने पिक्चर के अनुसार। उसके बाद यहाँ से ओके कर लेंगे। अब यहाँ से आप फिल्टर मेनू में जाएंगे और यहाँ से शार्पन और जो अनशार्प का मास्क है इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ से इसको आधा कर लीजिए, जैसे कि हंड्रेड कर लीजिए और यहाँ से आप देख सकते हैं कम कर लीजिएगा और उसके बाद ओके कर लीजिए। तो ये हो गया। ये होने के बाद आप कंट्रोल जे करेंगे, फिर फिल्टर मेनू, उसके बाद अदर और यहाँ से हाई पास में जाना है और यहाँ से टू पिक्सल का रेडियस लेना है, ओके कर लेना है। फिर आप यहाँ से ब्लेंडिंग ऑप्शन में जाएंगे और यहाँ से आपको कर लेना है ओवरले। ओवरले करने के बाद ये तो हो गया, आप देख सकते हैं हमारा जो पहले का इमेज है और अभी में ये डिफरेंट आप देख सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ से एक स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, अल्ट कंट्रोल शिफ्ट और ई प्रेस करेंगे तो ये एक सिंपल इमेज बन जाएगा। ये जितने भी लेयर है वो सभी का एक। उसके बाद आप जाएंगे यहाँ से इमेज मेनू में, उसके बाद ऑटो टोन में जाना है। तो ये देखिए कुछ इस तरह से इफेक्ट आ जाएगा। जैसा कि आप पिक्चर जब जूम करेंगे तो ये आपका पिक्चर कुछ इस तरह से दिखेगा। अब बात करते हैं कि इसमें जो कलर ग्रेडिंग है वो आप कैसे कर सकते हैं। तो आप बी प्रेस कीजिए और एक नया लेयर बना लीजिए। कंट्रोल यहाँ से देख सकते हैं लेयर पैनल के नीचे यहाँ से आप बना सकते हैं।
उसके बाद यहाँ से आप कलर चॉइस कर लीजिए, जो भी आप कलर रखना चाहें उसको सिलेक्ट कर लीजिए। और यहाँ से हमने सॉफ्ट वाला ब्रश सेलेक्ट किया है और इसका साइज बहुत ज़्यादा है। उसके बाद यहाँ से कुछ इस तरह से एक बार आपको क्लिक कर लेना है इस एंगल पे। उसके बाद यहाँ से आप जाएंगे और कलर, दूसरा कोई कलर सेलेक्ट करेंगे और इस एंगल से आपको लेना है। फिर आप यहाँ से दूसरा कलर सेलेक्ट करेंगे जैसा कि फोरग्राउंड का, और हम ब्लू कलर रखते हैं। उसके बाद ऊपर से देते हैं कलर, जैसा कि आप देख सकते हैं। फिर जो नीचे का एंगल है तो हम यहाँ से दूसरा कलर सेलेक्ट करते हैं। आप अपने अनुसार जो भी कलर आपको अच्छा लगे उसी को आपको सेलेक्ट करना है। तो बहुत बढ़िया है, ये कलर हो गया। उसके बाद हम यहाँ से थोड़ा बहुत जूम करते हैं और यहाँ से ये जो लेयर है कलर वाला, इसको ब्लेंडिंग ऑप्शन चेंज करके ओवरले कर लेंगे। उसके बाद यहाँ से इसका ऑपेसिटी है तो हम कम कर लेंगे लगभग 50% के आसपास में, ताकि हमारा जो डिज़ाइन है वो परफेक्ट दिखे। तो ये आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से ये बना सकते हैं oil painting photoshop C S six में। तो ये कुछ इस तरह से इफेक्ट है। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर पसंद आया होगा तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी टॉपिक के साथ।